नमस्कार, Rajneeti में आपका स्वागत है। Rajneeti में आज बात शिक्षा की। सरकार जल्द ही देश में विदेशी शिक्षा संस्थानों को अपने कैंपस खोलने की इजाज़त दे सकती है। सरकार का मानना है कि उच्च शिक्षा के स्तर में सुधार के लिए ऐसा करना आवश्यक है, लेकिन सवाल ये है कि इन विदेशी शिक्षा संस्थानों की भारी भरकम फीस देश के कितने छात्र दे पाएंगे। ये सवाल इसलिए भी अहम है क्योंकि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के छात्र फीस बढ़ाए जाने के खिलाफ करीब एक महीने से आंदोलन कर रहे हैं। ऐसे ही मसले कई और संस्थानों में भी उठ रहे हैं। सवाल ये है कि देश के जो प्रतिभाशाली छात्र JNU की बढ़ी हुई फीस देने में परेशानी महसूस कर रहे हैं, क्या वो विदेशी संस्थानों की दहलीज पार कर पाएंगे? ऐसे में सवाल यह है कि क्या सरकार उच्च शिक्षा को धीरे-धीरे महंगे निजी संस्थानों के हवाले करना चाहती है? अगले आधे घंटे हम इन्हीं मुद्दों पर चर्चा करेंगे। चर्चा में हमारे साथ शामिल हो रहे हैं रेजिडेंट डॉक्टर्स एसोसिएशन के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर Harjit Singh Bhatti, एम्स से हैं। हमारे साथ शायद जुड़ेंगे थोड़ी देर में JNU छात्र संघ के महासचिव Satish Chandra Yadav और दिल्ली यूनिवर्सिटी शिक्षक संघ से जुड़ी रही प्रोफेसर Dr. Najma Rehmani हमारे साथ जुड़ रही हैं और दिल्ली यूनिवर्सिटी के professor doctor R N Dubey भी हमारे साथ हैं। नजमा जी, आपसे शुरू करते हैं। आपके विचार से क्या कारण हो सकता है कि भारत सरकार विदेशी उच्च शिक्षा संस्थानों और यूनिवर्सिटीज़ को यूजीसी के कानूनों में फेरबदल करके भारत में आने की अनुमति देने की कोशिश कर रही है?
देखिए, ये सिलसिला जो हमें याद है, अब से कुछ बरस पहले जब सेमेस्टर हमारे यहाँ शुरू हुआ था और हमने उसको अपोज़ किया था, बहुत स्ट्रांगली अपोज़ किया था, इसी ग्राउंड पे किया था कि हमारा हमारा सिस्टम अलाउ नहीं करता है। तब भी हमें कहीं कहीं से ये खबर मिलती थी कि सेमेस्टर सिस्टम तो हम बाहर के यूनिवर्सिटी से या foreign university से हमारी एक कंपेटिबिलिटी होनी चाहिए, इसलिए हम सेमेस्टर सिस्टम को यहाँ शुरू करना चाहते हैं ताकि हमारे स्टूडेंट्स दूसरे यूनिवर्सिटीज़ के जो विदेशी यूनिवर्सिटीज़ हैं या foreign universities हैं उनमें जा सकें या उनके स्टूडेंट्स यहाँ आ सकें। इस तरह की चीज़ें सेमेस्टर सिस्टम पे हमारे यहाँ शुरू हुई थी। उसके बाद धीरे धीरे आपने सुना होगा पिछले यूपीए टू के ज़माने में हमारे यहाँ F I U P four years under graduate programme भी उसी सिलसिले की एक कड़ी थी जिसका हमने बहुत पुरजोर विरोध किया था। और फिर ये भी हुआ था कि 2014 में सरकार को उस विरोध से मजबूर होके उसे वापस लेना पड़ा था।
जी।
तो ये ये सारी चीज़ें जो एक के बाद एक शुरू हुई, इनमें कहीं ना कहीं foreign universities को यहाँ लाने का या यहाँ के इंस्टीट्यूशंस को एक ख़ास पैटर्न पे प्राइवेटाइज़ करने की सरकार की एक पॉलिसी है।
जी।
जिसे रिपीटेडली वो कहते भी रहे हैं कि आप लोग अपनी फंडिंग आपको कभी ना कभी खुद अरेंज करनी पड़ेगी, सरकार कब तक देगी, हमारे पास पैसा नहीं है। लेकिन उसे वो बहुत अलग-अलग कागज़ों में लपेट के उसका उसका जो रैपिंग है वो बहुत खूबसूरत और खुशनुमा करके पब्लिक के सामने पेश करते हैं ताकि उसके अंदर छुपी हुई नेगेटिव चीज़ें लोगों के सामने ना आ पाएँ।
जी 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 उस पर उस पर आप उस पर अभी चर्चा करेंगे अभी।
हम्म।
डॉक्टर दुबे, अगर आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, क्या आपको लगता है कि केवल मोदी सरकार नहीं, इससे पहले जो यूपीए की सरकार भी आई थी उसने इसलिए कोशिश की कि विदेशी संस्थाएं यहाँ पे आएँ, विदेशी विश्वविद्यालय भारत में आएँ, क्योंकि डब्ल्यूटीओ के अंतर्गत general agreement on trade in services में ये अनिवार्यता है कि आप एजुकेशन सेक्टर को भी विदेशियों के लिए खोलें। एजुकेशन is a commodity, उसमें भी ट्रेड होता है, सर्विस है वो, उसमें भी आप उनको आने दें। तो इसलिए विचारधाराएं चाहे जो भी रही हों, यूपीए वन या टू की और एनडीए की वन या टू की, विचारधारा से परे ये एक अनिवार्यता है जो डब्ल्यूटीओ के अंतर्गत आपको पूरी करनी है।
जी, ये आप बात सही कहे हैं कि कपिल सिब्बल जी ने अपने जब वो शिक्षा मंत्री थे तभी उन्होंने डब्ल्यू टी ओ पे साइन किया था और तब से ही प्राइवेट यूनिवर्सिटी खुलनी शुरू हो गई। और यह कोई नई परंपरा नहीं है। आप देखें तो इस देश में एम से लगा करके बहुत से यूनिवर्सिटी हैं जो आज प्राइवेट यूनिवर्सिटी चल रही हैं। और इसके पहले आप चले जाएं, स्कूलों में आप चले जाएं तो आप कहेंगे कि 80 परसेंट जो शहरी स्कूल हैं सब सब प्राइवेट ही हैं।
नहीं, विदेशी विश्वविद्यालय की पहले बात करते हैं,
प्राइवेट का कोई समर्थन तो नहीं करेगा।
विदेशी विश्वविद्यालयों की बात करते हैं।
जी जी, तो विदेशी जो विश्वविद्यालयों की बात है, जी जी, विदेशी विद्यालय में ये तो हम सही कहेंगे कि विदेशी विश्वविद्यालय के नाम पर पचास माने छोटे छोटे जो बाहर के विश्वविद्यालय हैं ये आ कर के यहाँ दुकान खोलें, इसका कोई समर्थन नहीं करेगा और न करना भी नहीं चाहिए।
जी
लेकिन आप ये भी सत्य मानिए कि इस देश से हर साल माने सत्रह में करीब दो लाख लोग फॉरेन यूनिवर्सिटी में पढ़ने गए हैं, जिसमें यूनाइटेड स्टेट यूएसए गए हैं, यूके गए हैं, चाइना गए हैं, जर्मनी गए हैं, ऑस्ट्रेलिया गए हैं, तो वहाँ जाते हैं। हमारा जो यहाँ का विद्यार्थी है बाहर पढ़ने जाता है और जो जाता है वो लौट के आता भी नहीं जाए, और जो मजबूर में आता है। तो ये भी एक सत्य है कि हमें अपने शिक्षा ऐसी क्या कारण है कि हमारे अपने विद्यार्थी विदेशों में पढ़ने जाते हैं। तो मेरा ये मानना है कि जो बाहर की यूनिवर्सिटी, बल्कि दिल्ली मैंने इस देश की अच्छी यूनिवर्सिटी से कोलाबरेशन करके अगर पढ़ाई का काम करें तो हमें हमें आपत्ति नहीं होनी चाहिए।
जी, ठीक है। आ, जी।
दूसरी बात यह है कि अगर top ten class ten university world की अगर वो आकर के हमारे इस एजुकेशन में कंट्रीब्यूट करें तभी अच्छा है।
जी। तो डॉक्टर साहब, क्या कारण है, क्या आपको लगता है कि शिक्षा मंत्रालय पे कहा जा रहा है कॉमर्स मंत्रालय का दबाव था, तो क्या इसीलिए रहा होगा कि आप गैट्स के अंदर ये खोलिए?
आवाज़ नहीं आ रही।
जी।
और आप कह रहे हैं कि जैसे आप स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाते थे एक्सपोर्ट के लिए, ऐसे आप स्पेशल एजुकेशनल जोन बनाएं या हब्स बनाएं जहां विदेशी विश्वविद्यालय अपने कैंपस बिना किसी लाल फीताशाही के खोल सके।
एजुकेशन जोन्स।
यही काम सरकार पहले higher education commission of India bill के द्वारा करना कोशिश कर रही थी, लेकिन अभी कर नहीं पाई। इस विंटर सेशन में आना था बिल, नहीं आ पाया क्योंकि वो कंपैटिबल नहीं है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के साथ।
जी। जी।
तो क्या इसीलिए अब यूजीसी के द्वारा वो काम किया जा रहा है जो कॉमर्स मंत्रालय कर रहा है? ये शिक्षा का वो नहीं है कोई डिमांड कि लोग कह रहे हैं कि नहीं विदेशी विश्वविद्यालयों को आने दीजिए। कॉमर्स मिनिस्ट्री कह रही है कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाइए, एजुकेशन जोन बनाइए, उसमें बिना किसी लाल फीताशाही के इनको आने दीजिए।
जी बिल्कुल, वो तो अब इन्होंने एक तरह से बिल्कुल प्रमाणित कर दिया है कि अब शिक्षा एक कमोडिटी है, इसे खरीदना पड़ेगा आपको और जो इसको खरीद सकता है वो ही इसमें अंदर आएगा। इनफैक्ट मैं मेडिकल का आपको एग्जांपल देता हूँ, ऑलमोस्ट पंद्रह लाख स्टूडेंट जो है एमबीबीएस के लिए एग्ज़ाम देता है, साठ हज़ार सीटें हैं सिर्फ, मतलब फाइव परसेंट सीट्स भी नहीं है टोटल एस्पिरेंट के।
जी।
लेकिन अगर आप उसकी एमबीबीएस की सीट देखें कितने रैंक तक जाती है, आठ लाख नौ लाख तक। जो सीट साठ हज़ार तक है, जो सिर्फ 90 परसेंटाइल पे ख़त्म हो सकती है सभी कैटेगरीज में, उसको जानबूझ के उसके परसेंटाइल के साथ टेम्पर किया जाता है जानबूझ के। इन्हीं जो इकोनॉमिक जो एजुकेशन जोन्स बनाने की बात कर रहे हैं ना, इस तरह के इंस्टीट्यूट्स को फ़ायदा पहुंचाने के लिए, ताकि वो मार्जिन बड़ा हो जाए और उसमें ऐसे लोग ही सिर्फ एंटर कर पाएँ जिनके पास पैसा है।
जी।
तो ये जो, और ख़ासकर जो अभी बता रहे हैं एजुकेशन जोन्स बनाने की, और वो भी कहा जा रहा है कि अभी सबसे पहले शायद वो ऋषिकेश का एरिया है जहाँ से हमारे एचआरडी मिनिस्टर भी आते हैं, वहाँ पे ये बनाई जाएगी।
जी। जी।
और कल ही आपने देखा होगा एचआरडी मिनिस्टर साहब ने अपनी बेटी के साथ एक फ़ोटो डाली है जो एमिटी यूनिवर्सिटी से लॉ किया है उसने। तो प्रॉपरली पूरा का पूरा इस तरह के जो प्राइवेट संस्थान हैं जो पैसे पे चलते हैं उनको पूरे तौर से उसको प्रमोट किया जा रहा है यहाँ पे, जो कि बिल्कुल भी ठीक नहीं है।
जी। जी।
क्योंकि हम ये भी जानते हैं कि जो बाहर से यूनिवर्सिटीज़ आएंगी वो कोई हार्वर्ड या ऑक्सफोर्ड तो आएंगी नहीं।
जी।
इनका हमेशा से तरीका यही रहता है कि अच्छी चीज़ का दिखावा दिखा के और उसके पीछे से अपना जो पैसे का जो बेनिफिट होता है उसको उठाने की कोशिश करते हैं।
जी। जी।
इंक्लूडिंग अभी आपने देखा होगा कि एम्स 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 के नाम से हमेशा चलती है बात, लेकिन एम्स तो जो खोले हैं वो बिल्कुल भी फंक्शनिंग नहीं है। इंक्लूडिंग जो दिल्ली वाला एम्स है उसका भी बजट कट हो रहा है, उसमें भी स्टूडेंट्स को फोर्स किया जा रहा है कि आप ज़्यादा पे करो।
जी। जी।
इनफैक्ट हमारा जो नेफ्रोलॉजी डिपार्टमेंट जिसने सबसे पहले किडनी ट्रांसप्लांट्स किए थे उसको भी बंद कर दिया। डेढ़ सौ डोनर किडनी डोनर के साथ और किडनी पेशेंट बैठे हैं लेकिन उनका ट्रांसप्लांट नहीं होगा।
ठीक।
तो ये इस तरीके से जो है कि अच्छे संस्थानों का सिर्फ नाम लेके और जो बुरे संस्थान जो पैसा कमाने यहाँ आ रहे हैं उनको यहाँ लाने की कोशिश है, ख़त्म कर रहे हैं और प्राइवेट को प्रमोट कर रहे हैं।
सार्वजनिक क्षेत्र में खत्म कर रहे हैं एज ए पब्लिक गुड और प्राइवेट कमोडिटी बना रहे हैं उसको। नजमा जी, कोई भी सरकार भला ये क्यों चाहेगी कि विदेशी यूनिवर्सिटी तो बिना लाल फीताशाही के आए, उनके ऊपर कोई कंट्रोल न हो, उनके लिए तो ऐसा जोन बना दो जहाँ पे भारत का कोई कानून लागू नहीं होता, और दूसरी तरफ जो सार्वजनिक क्षेत्र के उच्च शिक्षा संस्थान है हिंदुस्तान में, उनकी ऑटोनॉमी आप खत्म कर रहे हैं, उनकी फंडिंग खत्म कर रहे हैं, उनके बजट खत्म कर रहे हैं, उनके ऊपर शिकंजा कस रहे हैं वहाँ आरएसएस के वाइस चांसलर लगा के। तो ये ये क्यों चाहेगी कोई सरकार? शिकंजा कसना है सब पे कसो। हार्वर्ड आए यहाँ पे, कहो साहब हम JNU के वाइस चांसलर को वहाँ भेज देते हैं क्योंकि हमारे आदमी हैं, तो उनको क्यों फ्रीडम दे रहे हैं और बाकियों को <laughs> क्यों कैद कर रहे हैं?
नहीं, सीधा सीधा मामला है। वो जो एक लेवल प्लेइंग फील्ड की बात सरकारें कहती रही हैं, पहले वाली सरकार भी कहती रही है, ये सरकार भी कह रही है, और जी जहाँ से बात आपने शुरू की थी कि डब्ल्यूटीओ का एक प्रेशर है, खुद हमारे यहाँ प्राइवेट सेक्टर में एजुकेशन कभी भी कमोडिटी हमारे यहाँ नहीं कही जाती थी।
जी।
आज भी मुनाफे की बात हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ नहीं करता है कि एजुकेशन फील्ड में मुनाफा कमाने की बात की जाए, लेकिन आप अच्छी तरह जानते हैं कि जितनी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ आसपास खुल रही हैं, हिंदुस्तानी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की अभी मैं बात कर रही हूँ, वो सब पैसा कमाने के लिए खुल रही हैं। वो सारा बेनिफिट आप बाहर कैसे देंगे ForeignUniversities को यहाँ लाके? और जैसा हमारे साथी ने अभी कहा कि बाहर से हार्वर्ड या ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी यहाँ नहीं आ रही है, बी ग्रेड यूनिवर्सिटीज़ यहाँ के अपने कैंपस खोल रही हैं। अभी मैं सुन रही थी दुबे जी भी ने भी ये बात कही थी कि हम चाहते हैं कि बाहर की अच्छी यूनिवर्सिटीज़ यहाँ आएँ, हमारे स्टूडेंट्स बाहर जाते हैं, उससे बेहतर यह है यूनिवर्सिटीज़ यहाँ आएँ। हमारे कितने परसेंट स्टूडेंट्स, अभी आंकड़ा जो बताया दो लाख स्टूडेंट्स का बताया दुबे जी ने, मैं पूछना चाहती हूँ दो लाख परसेंटेज में पॉइंट ज़ीरो फाइव भी नहीं है। फिर जो लोग बाहर पढ़ने जाते हैं, मान लीजिए वो यहाँ रुक भी गए, वो यहाँ रुक के हमारे बेनिफिट के लिए तो कुछ नहीं करने वाले हैं। यहाँ रुक के अगर वो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेते हैं और एक सो कॉल्ड अच्छी डिग्री लेके अगर वो यहाँ रुकते हैं, तब हम सोच सकते हैं कि शायद हमारे मुल्क का कोई बेनिफिट होगा। लेकिन अगर वो डिग्री लेके वो अल्टीमेटली उनका गोल तो बाहर जाना है, यहाँ रुकना नहीं है। तो सरकार इस तरह की फैसिलिटीज़ ForeignUniversities को देके न सिर्फ ये कि मार्जिनलाइज सेक्शन को फिल्टर कर रहे हैं, एजुकेशन को फिल्टर किया जा रहा है, marginalise section public funded universities के स्टैंडर्ड को डाउन करके, उनकी फंडिंग को रोक के, उनकी रिसर्च को रोक के आप प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस को एक स्पेस दे रहे हैं। स्पेशल एजुकेशन जोन जो आपने अभी बताया, वो स्पेस आप इसलिए दे रहे हैं कि एक अनएम्प्लॉयमेंट हमारी एक बहुत बड़ी समस्या है, हमारे पास बेस्ट ब्रेन्स हैं, उसके बावजूद भी जो प्रोविज़न है, यूपीए टू में फॉरेन यूनिवर्सिटी बिल आया था जिसके लिए एक स्टैंडिंग कमेटी भी सरकार ने बनाई थी।
उसमें जो प्रोविजंस थे, उसमें जब स्टैंडिंग कमेटी ने लोगों को बुलाया और बात की, तो जो बातें उसमें निकल के आई वो ये था कि रिजर्वेशन पॉलिसी, देखिए reservation policy public funded institutions में कंपलसरी है, मैंडेटरी है कि होनी है, लेकिन प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में नहीं है।
बिल्कुल।
ForeignUniversities जो यहाँ आएंगी उनमें भी नहीं होगी। तो आप धीरे धीरे एक तरफ पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटीज़ को ख़त्म करके रिजर्वेशन की पॉलिसी को एकदम साइड में रख, रखने जा रहे हैं।
जी। जी।
दूसरी तरफ जो एक बहुत बड़ा बहुत कंट्रोवर्शियल क्लॉज उसमें है कि आप फॉरेन फैकल्टी को यहाँ अपॉइंटमेंट देंगे और डिफरेंशियल पे के साथ देंगे, यानी मैं जो सब्जेक्ट मैं पढ़ा रही हूँ मुझे उसके लिए कम पैसे मिलेंगे और जो बाहर से यूनिवर्सिटी आएगी उसे ज़्यादा मिलेंगे। ऐसा क्यों करना चाहते हैं? क्यों हमारे बेस्ट ब्रेन को बेस्ट पे मिल, नहीं मिलनी चाहिए? क्यों बाहर के यूनिवर्सिटीज़ से या फॉरेन कंट्रीज से आने वालों, अगर स्पेशल फील्ड है कोई जिसके लोग हमारे यहाँ नहीं मिल रहे हैं, तब शायद मैं ये बात समझ सकती हूँ, लेकिन मैथ्स का एक्सपर्ट मेरे पास है, मैथ्स के एक्सपर्ट्स को मैं बाहर से बुलाऊंगी और ये कहूँगी कि फॉरेन यूनिवर्सिटी का है, हमारा फॉरेन फैकल्टी है, ही और she should be get more pay.
जी। ठीक है, ठीक, ठीक है। दुबे जी, आ, क्या आपको लगता है कि उच्च शिक्षा के निजीकरण से, जैसे ये बाकी हमारे साथी कह रहे हैं कि शिक्षा जो हमारे सार्वजनिक क्षेत्र में उच्च शिक्षा जो पब्लिक गुड था उसको आप एक प्राइवेट गुड बनाना चाहते हैं, प्राइवेट कमोडिटी बनाना चाहते हैं, और इससे अफोर्डेबिलिटी भी खत्म होती है और एक्सेसिबिलिटी भी खत्म होती है, तो इसमें सरकार क्या फ़ायदा देखती है? क्योंकि हमारी कोशिश तो ये होनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अफोर्ड कर सके।
देखिए, नहीं नहीं, मैं बताऊं,
जी बोलिए।
नहीं वो सही बात है, ये सही बात है कि शिक्षा जो है सस्ती होनी चाहिए और सबके लिए होनी चाहिए, लेकिन यह भी बात है कि हमें समय के साथ परिवर्तन भी अपने शिक्षा संस्थाओं में करना चाहिए। जो नजमा जी हैं, इनका तो विरोध हर विषय पर होता है। अगर हम अपना सिलेबस में स्किल डेवलपमेंट की बात करते हैं तो ये लोग इसको नहीं मानते, कहते कि हमें इस स्किल डेवलपमेंट की क्या ज़रूरत है। तो हमारे कहने का मतलब यह है कि शिक्षा तो आप समय के साथ परिवर्तित नहीं करेंगे तो अल्टीमेटली जो है आप ऑलरेडी जो है प्राइवेट सेक्टर आएगा, प्राइवेट सेक्टर आज नहीं आ रहा है।
नहीं, सिलेबस की बात नहीं कर रहे हम, सिलेबस की बात नहीं कर रहे हैं दुबे जी, सिलेबस की बात नहीं कर रहे हम, तो ये कह रहे हैं कि आप जो शिक्षा मुफ्त में थी या बहुत सस्ते दामों में उपलब्ध थी उसको आप जानबूझकर महंगा क्यों कर रहे हैं, ये सवाल पूछ रहा हूं मैं आपसे।
नहीं सर सुनिए ना, ये सब जुड़ा हुआ है। नहीं नहीं, महंगा सुनिए, महंगा नहीं होना चाहिए, लेकिन ये बताइए कि JNU के लोग कितने परसेंट लोग विदेश जाते हैं, ये बता दीजिए।
हो रहा है ना? और कितने यहां पे रह जाते हैं, कितने रह जाते हैं यहां पे?
पीएचडी करने यहाँ पढ़ते हैं, जाते हैं JNU पीएचडी करने, आईआईटी के लोग जाते हैं बाहर विदेश पढ़ने के लिए।
अजी मैं मैं हूं JNU का, मैं विदेश में पढ़ा हुआ हूं, मैं तो वापस आ गया।
अगर ये काम अपने देश में हो तो क्यों नहीं होना चाहिए?
खैर इन बातों पे नहीं जाते, मैं ये कह रहा हूं बहुत लोग वापस भी आ जाते हैं और बहुत सारे, मैं बहुत ज़्यादा लोग जो जाते हैं वो इसलिए जाते हैं क्योंकि पढ़ाई लिखाई में अच्छे होते नहीं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं मिलता है, विदेश में मिल जाता है उसी परसेंटेज से, इसलिए उनके माँ बाप भेज देते हैं।
अरे आप अकेले नहीं हो, मैं भी मैं भी यही कहूँ।
तो मैं आपकी बात से सहमत नहीं हूँ कि होशियार लोग बाहर जा रहे हैं, बेवकूफ़ भी जा रहे हैं, एवरेज भी जा रहे हैं, क्योंकि उनको नहीं मिलता एडमिशन यहाँ।
नहीं नहीं सर, नहीं नहीं सर, ऐसा ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं सर, ऐसा नहीं है। नहीं सर, आप आप फिर
सवाल ये है कि जो टैलेंट बाहर जा रहा है, हमारे पब्लिक फंडेड इंस्टीट्यूशंस का स्टैंडर्ड ऐसा क्यों नहीं है कि वो टैलेंट, अगर बहुत टैलेंटेड वो लोग हैं तो
नहीं नहीं तो फिर वो देखिए अगर वो
जी जी ठीक है, आगे आगे चर्चा करेंगे नजमा जी, चर्चा करेंगे इसमें, अभी आगे चर्चा
वो यहाँ रह के क्यों नहीं पढ़ेंगे, हम क्यों उन्हें प्रोवाइड नहीं करेंगे वो सब कुछ?
वो इसे वो देखिए नजमा जी।
करेंगे। दुबे जी, प्रोफेसर दुबे मैं आपके पास आ रहा हूँ, अभी हमको एक छोटा सा ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद हम इस चर्चा को जारी रखेंगे। प्रोफेसर दुबे मैं आपके पास आऊँगा, लेकिन छोटे से ब्रेक के बाद, आप हमारे साथ बने रहिए।
सपने सच तब होंगे जब आप सपने दिखना शुरू करेंगे। ये शब्द हैं उस शख्सियत के जिसके सपनों ने दी इस देश को एक नई उड़ान, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम।
और ऐसे ही हर स्टूडेंट के सपने पूरे करेंगे हम under best guidance of expert faculty team.
Admission open in science and technology, humanities, social science, arts and sports. Dr. APJ Abdul Kalam University, Indore.
Further details contact one eight double zero three double zero two six zero seven two.
Stream कोई भी हो, बेस्ट करियर ऑप्शन के लिए है Bhabha university. Best faculty, world class infrastructure, scholarships, hitech labs, 27 acre of lush green campus, hostel facility. Admissions open for engineering, pharmacy, dental, computer application, management and agriculture.
Bhabha University at Hoshangabad Road, Bhopal. Call nine one six five zero two double five double zero.
इस चर्चा में आपका फिर से स्वागत है। डॉक्टर भट्टी, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जब भारत जैसे देश में जहाँ पे सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटी, सामाजिक और आर्थिक असमानता बहुत ज़्यादा है, गरीब है बहुत गरीब है, जो अमीर है वो बहुत ही अमीर है, वो तो अपने बच्चों के नाम अपने डोनेशन देके अमेरिका हार्वर्ड जैसे यूनिवर्सिटी में लोगों को भेजते हैं। तो मैं कह रहा हूँ यहाँ पे अगर सरकार शिक्षा को महंगा कर देती है, एक्सेसिबिलिटी कम कर देती है, तो इसका असर तो गरीब और पिछड़े पिछड़े वर्ग के छात्रों पे अधिक पड़ता है। आप ये बताइए, छात्रों पे तो पड़ता ही पड़ता है, लेकिन हमारे प्रजातंत्र पे उसका क्या असर पड़ता है?
स, सभी चीज़ों पे इसका असर तो है ही कि जब आप जब आपकी सरकार एक तरह की पॉलिसीज़ बनाती है जिसमें उनको सिर्फ कुछ तरह के लोगों को ही इंक्लूड करना है, बाकी सबको एक्सक्लूड करते रहना है, और ये जो चीज़ें खासकर एजुकेशन एंड हेल्थ, जो दोनों चीज़ों से मैं रिलेटेड हूँ, ये दोनों चीज़ें तो पब्लिक सर्विस ही होनी चाहिए।
जी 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 जी
भले ही कोई पे कर सकता है या नहीं कर सकता है, लेकिन कम से कम इन दो चीज़ों पे तो उनका अधिकार होना चाहिए कि जहाँ तक वो पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकें और जितना उनको इलाज चाहिए उतना वो ले सकें।
जी
तो ये जो एजुकेशन पे भी इन्होंने अब एक पैसा लगा दिया है कि आप का एक जितना अगर आप इतना पे कर सकते हैं तो ही आप आगे बढ़ेंगे, नहीं तो उसके बाद कहते हैं कि हमने तो सिर्फ प्राइमरी एजुकेशन फॉर ऑल कर रखी है, आप पाँचवीं तक पढ़ो उसके बाद अपना घर बैठ जाओ। जबकि आजकल तो अच्छी अच्छी डिग्रियां करने के बावजूद भी एम्प्लॉयमेंट नहीं है।
जी
तो एटलीस्ट स्टूडेंट को, हर किसी बच्चे को, चाहे वो किसी भी बैकग्राउंड का है, उसको वैसी अपॉर्चुनिटी तो प्रोवाइड करनी चाहिए।
बिल्कुल, तो यानी हमारी डेमोक्रेसी जो इगैलिटेरियन हो सकती थी अब इनइगैलिटेरियन हो जाती है क्योंकि हम एक तबके को शिक्षा से वंचित रख रहे हैं।
हो जाती है, वंचित रखते हैं।
नजमा जी, ये बताइए, क्या ये हो सकता है कि सचमुच मोदी सरकार जो है अफोर्डेबल और एक्सेसिबल Higher Education के महत्व को नहीं समझती है कि कितना इंपॉर्टेंट है इस देश के लिए, और इसीलिए शायद वो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी हो, पटना यूनिवर्सिटी हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी हो, उस्मानिया यूनिवर्सिटी हो, एम्स हो, वहाँ के छात्र जब कहते हैं कि education is a public good, इसको प्राइवेटाइज मत करिए, इसको महंगा मत करिए, तो इस सरकार को समझ में नहीं आता है क्योंकि वो उच्च शिक्षा के महत्व को नहीं समझती, या कोई और कारण है?
वो उच्च शिक्षा के महत्व को बहुत अच्छी तरह समझती है।
जी
वो ये बहुत अच्छी तरह जानती हैं सरकारें कि जब उच्च शिक्षा में लोग जाते हैं तो उनकी एक क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप होती है और क्रिटिकल थिंकिंग किसी भी डेमोक्रेसी की शायद रीढ़ की हड्डी होती है।
जी जी।
डेमोक्रेसी को क्रश करने के लिए भी कई बार हम क्रिटिकल थिंकिंग को एक तरफ रखना चाहते हैं और हम ये कहते नहीं हैं कि हम रखना चाहते हैं, बल्कि हम वो रास्ते तलाश करते हैं जिनसे क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप ना हो, जिनसे समाज के एक बहुत छोटे प्रिविलेज क्लास को ही आगे बढ़ने का मौका मिले, बाकी लोग एक थोड़ी सी शिक्षा लेके, स्किल एजुकेशन की जो बात की वो लेके एक कोने में बैठ जाएं, उनमें सोचने समझने की सलाहियत डेवलप ना हो। JNU में जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है? वो JNU जैसे इंस्टीट्यूशन चाहते नहीं हैं, वो नहीं चाहते कि हमारी यंगर जनरेशन सवाल करे। सवाल करने की वो ताकत जब उनमें आती है तो सरकारें हिलती हैं, और सरकार को बचाए रखने के लिए ज़रूरी है कि आप सवाल बचा के रखिए।
प्रोफेसर दुबे, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, क्या कारण हो सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसा व्यक्ति जो एक सामान्य परिवार से आता है, चाय बेचने वाले परिवार से आता है, अपनी लाइफ में कोशिश करता है कि मुझे भी बीए की डिग्री मिल जाए, मैं कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स से एमए कर लूं, और किया भी उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से, डिग्री ना दिखाई हो बात अलग है, मैं उस पर बिल्कुल नहीं जा रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि नरेंद्र मोदी जैसे सामान्य परिवार वाला व्यक्ति यदि सोचता है कि उच्च शिक्षा मेरे लिए महत्वपूर्ण है, मुझे घर छोड़ दिया मैंने, भले ही मुझे बीए भी करना है, मुझे पॉलिटिकल साइंस में एमए भी करना है, वही व्यक्ति जो वहां से उभर के आया है आज सार्वजनिक क्षेत्र के उच्च शिक्षा संस्थानों के खिलाफ नजर क्यों आता है? उन्हें तो उनके साथ खड़ा होना चाहिए था कि देखो मेरे को कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स से एमए करना पड़ा, आप यूनिवर्सिटी में जाइए, सामान्य परिवार वाले बच्चों आप जाओ, पढ़ो लिखो, पीएचडी करो, आगे बढ़ो। वो व्यक्ति आज JNU के खिलाफ खड़ा नजर आता है, दिल्ली यूनिवर्सिटी के खिलाफ नजर आता है। वही सार्वजनिक संस्थान जिन्होंने उनके गरीब होते हुए भी उनको मौका दिया, उनके खिलाफ उनकी सरकार क्यों खड़ी है आज?
जी, मैं बताता हूँ आपको, मैं व्यक्तिगत बात तो नहीं करूँगा। आप पाँच साल में, सात साल में, छः साल में आप देखिए कि कितनी सेंट्रल यूनिवर्सिटी खुली हैं जो सार्वजनिक क्षेत्र की हैं।
जी। जी।
तो इसलिए वन साइडेड हमें रिपोर्ट नहीं करनी चाहिए।
जी।
इनके बीच में सेंट्रल यूनिवर्सिटी खुली है, पहली बात। दूसरी बात, यह गवर्नमेंट या कोई गवर्नमेंट की हिम्मत नहीं है कि जो ऑलरेडी जो विश्वविद्यालय हैं पब्लिक सेक्टर में उसको प्राइवेट करे, ये संभव भी नहीं है ना।
जी जी जी।
आज तक कोई ऐसा एग्जाम्पल है कि जो गवर्नमेंट की चले चलने वाली यूनिवर्सिटी है, कॉलेज है, वो प्राइवेट हुए हैं।
पैसा तो काट रहे हैं, प्राइवेट कर रहे हैं, मेस का बिल बढ़ा रहे हैं, और क्या कर रहे हैं?
ऐसा नहीं, कोई ऐसा प्राइवेट नहीं हुआ, कोई सरकारी यूनिवर्सिटी प्राइवेट नहीं हुई है।
मैं कह रहा हूं आप सर, सर्विसेज को आप सर्विसेज को प्राइवेट कर सकते हैं, मेस को प्राइवेट
आप
और सुनिए,
कर सकते हैं।
आप जब ये कहते हैं कि फंडिंग का थर्टी परसेंट आपको लाना है, हम नहीं देंगे, हम ग्रांट कट कर रहे हैं, तब आप क्या करते हैं?
सुनिए, सही बात है सर। नहीं नहीं सर, अरे अरे सर,
तब आप ये कहते हैं।
नहीं ठीक, उनको बोलने दीजिए, नजमा जी बोलने दीजिए।
सर सुनिए, अरे नजमा जी, नजमा जी हमें सुन लीजिए, नजमा जी सुन लीजिए पहले मेरी बात, नजमा सुन लीजिए।
हाँ बोलिए।
सुनिए, सर्विस का मतलब सर ये होता है कि जब हम हॉस्टल में रहते हैं तो मेस चलाने का पैसा जो वो जो चलाता है उससे हम लिया जाता है, सरकार थोड़ा देती है।
ठीक ठीक ठीक, आप महंगा भी नहीं करती है, कोई बात नहीं, छोड़िए, आप नहीं पढ़ पाते।
वहाँ का मेस का जो चार्ज है वो तो स्टूडेंट देता है। हम भी पढ़े हैं हॉस्टल में, आज से नहीं, मैं, मैं बया मैं बयासी का पढ़ा हुआ हूँ, मैं हॉस्टल
आज के JNU में दुबे जी मैं लिख के देता हूं, आप नहीं पढ़ पाते। अगर अगर आप बहुत धनी परिवार से आते हो तो बात दूसरी है। JNU के छात्र संघ के महासचिव सतीश चंद्र यादव हमारे साथ हमारे साथ जुड़ गए।
सर मैं बहुत गरीब, और सुनिए सुनिए सर, मैं बहुत गरीब, सुनिए मैं बहुत गरीब, सुनिए
JNU के छात्र संघ के महासचिव, इनसे पूछते हैं। बहुत अच्छा है, सरकार ने मौका दिया आपको, ऐसे ही औरों को भी मौका मिलना चाहिए।
मेरी बात सुन लीजिए ना पहले थोड़ी सी।
Satish Chandra Yadav जी, ये बताइए क्या कारण है मोदी सरकार ही नहीं, उससे पहले भी आई अन्य सरकारों ने यह कोशिश नहीं की कि सार्वजनिक क्षेत्र के विश्वविद्यालयों में सस्ती शिक्षा मिले, समाज के सभी वर्गों की हिस्सेदारी के साथ शिक्षा मिले, equal opportunity based higher education हो? या आपको लगता है इस सरकार में हालत और ज़्यादा खराब हो गई है? पहले भी खराब थी लेकिन अब और ज़्यादा खराब हो गई है।
जी जी। देखिए, सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो एजुकेशन का जो एक प्राइवेटाइजेशन स्टार्ट हुआ है, ये पूर्ववर्ती सरकार ने स्टार्ट किया, लेकिन वो सिनेरियो आज एकदम अपने वर्स्ट रूप में आ चुका है।
जी।
जो पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटी हुआ करती थी उसको अब जैसे कि अभी महानुभाव कह रहे हैं कि उसको कोई भी सरकार प्राइवेटाइज नहीं कर सकती है, लेकिन उसका जीता जागता उदाहरण जो नई शिक्षा नीति आई है 2019 का, उसमें साफ साफ लिखा गया है कि किस तरीके से ForeignUniversities को इनवाइट किया जाएगा और यहाँ की जो ऑलरेडी जो पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटी हैं उनको फाइनेंशियल ऑटोनॉमी दी जाएगी।
जी।
गौर करने वाली बात है, ऑटोनॉमी किस चीज़ किस चीज़ की? फाइनेंशियल ऑटोनॉमी, अपना सिलेबस डिसाइड करने का ऑटोनॉमी नहीं, फाइनेंशियल ऑटोनॉमी, यानी कि यानी कि आप अपना पैसा खुद उगाइए और खर्चा खुद चलाइए।
यानी पैसा खुद उगाइए अपना।
जो पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटी है वहाँ पर गांव से लोग जो मजदूर होते हैं, जो पिछड़े दलित होते हैं, महिला अपने आप में स्वयं एक वंचित समुदाय होती है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने कहा है, तो उन लोगों का शिक्षा इंश्योर हो सके इसलिए सरकार का दायित्व तो बनता है कि वो पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटी को जो फाइनेंशियल सपोर्ट होता है, जो ग्रांट होता है, वो मिलना चाहिए।
जी।
लेकिन हम देख रहे हैं कि यूजीसी को रद्द किया जा रहा है।
इस पे मैं आता हूँ, मैं आपसे एक और सवाल पूछता हूँ। तो क्या आप ये कह रहे हैं कि JNU में जो फीस वृद्धि हो रही है या एम्स में हो रही है या दिल्ली यूनिवर्सिटी में हो रही है, आईआईटीज में हो रही है, ये एक सोची समझी योजना के अनुसार किया जा रहा है ताकि सार्वजनिक क्षेत्र के विश्वविद्यालयों को धीरे-धीरे, अगर विश्वविद्यालय का निजीकरण न हो, उनकी सर्विसेज का निजीकरण हो जाए, हॉस्टल का, मेस का, एडमिनिस्ट्रेशन का।
जी, आईआईटीज में, जी जी। जी। जी जी बिल्कुल, इसको बार बार कोशिश की जा रही है कि जो किस तरीके से वहाँ पे जो फैसिलिटीज़ हैं, जैसे कि मेस की बात हो रही थी, तो JNU में जो मेस का जो नो प्रॉफिट के कॉन्सेप्ट पे चल रहा था, यानी कि वहाँ पे जितना खर्चा होता था उतना स्टूडेंट पे करता था।
ठीक, ठीक, जी। जी।
जो वहाँ के कर्मचारी हैं उनको सैलरी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से दिया जाना होता था, लेकिन अभी वो ये बोल रहे हैं कि उनकी सैलरी भी आप पे करेंगे, वाटर बिल, इलेक्ट्रिसिटी बिल, यहाँ तक कि वाईफाई का भी बिल, वो इस तरीके से प्राइवेटाइज कर रहे हैं।
जी, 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 ये सब आ चुके हैं। जी, जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
ये नहीं होना चाहिए।
ये आ, आ, Satish Chandra Yadav जी ने एक अच्छी बात कही और आ, हमें पहले कह देनी चाहिए थी कि higher education commission of India bill का मेन मकसद तो ये था कि यूजीसी को रद्द किया जाए, उसकी ग्रांट गिविंग पावर्स जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ले ले, यानी political compliance was required from universities as a pre condition for funding. आप हमारी विचारधारा को फॉलो करेंगे तो पैसा मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। ये पॉसिबिलिटी आपने तैयार कर दी है, ठीक है कि ये तो आपने यहाँ की यूनिवर्सिटीज़ के लिए कर दिया, विदेशी यूनिवर्सिटियों को कह रहे हैं कि स्पेशल एजुकेशन जोन में आइए, जो मर्जी करिए।
आप देखिए ना, ड्राफ्ट न्यू एजुकेशन पॉलिसी का जो ड्राफ्ट ये लेके आए हैं उसमें एक बुनियादी चीज़ स्ट्रक्चर, मेजर स्ट्रक्चरल चेंज है, जिसमें बीओजी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स ये डिसाइड कर रहे हैं।
जी,
वो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स इंडियन और पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटी में 2020 तक, यानी अगले साल तक डिसाइड हो जाएगा और उनके पास पूरी पावर होगी कि वो structure, fees, salaries, service condition सब कुछ डिसाइड करें।
पर मैं कह रहा हूँ विदेशी यूनिवर्सिटियों को क्यों नहीं कर रहे हैं आप?
लेकिन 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 विदेशी यूनिवर्सिटीज़ को वो ये कह रहे हैं कि आप प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में हम 2030 तक परमिशन दे रहे हैं।
ठीक है,
सवाल ये है कि अभी जो दुबे जी कह रहे थे कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी तो पब्लिक फंडेड को नहीं करेंगे, ठीक है, नहीं करेंगे, लेकिन पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटीज़ को इतना तबाह कर देंगे कि ForeignUniversities के लिए और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के लिए स्पेस बन जाए।
बिल्कुल ठीक है, ठीक है, समय समय बिल्कुल समाप्त हो गया। तीस सेकंड में ये बताइए, इतना बड़ा माहौल JNU के स्टूडेंट्स ने खड़ा कर दिया इस देश में जो राजनीतिक पार्टियां नहीं कर पाई। मैं कह रहा हूँ नवनिर्माण मूवमेंट के साथ भी इतना नहीं हुआ था, तो क्या कारण है कि कोई भी राजनीतिक, ये जो इतने लोग कहते हैं JNU से लोग गए हुए पार्लियामेंट में, खड़े नजर क्यों नहीं आते हैं स्टूडेंट्स के साथ, आपके साथ, इनके साथ, दिल्ली यूनिवर्सिटी के साथ?
जी।
वो नहीं दिखते क्योंकि सारी की सारी जितनी भी अभी तक की सरकारें रही हैं, पहले पहले की हो या अब की हो, उन सबकी मंशा यही है कि एजुकेशन को किसी न किसी तरीके से बेचा जाए, उसमें से पैसा कमाया जाए।
जी।
और ऊपर से अगर आप अगर आप इनके रिकॉर्ड निकाल के देखेंगे तो ज़्यादातर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में किसी न किसी एम पी एम एल के ही हिस्से हैं, उनकी अपनी सरकारें अपने हिस्से, सबकी मिली भगत से हो रहा है।
ठीक है, तो यानी सबकी मिली भगत है, सबकी मिली भगत है। लेकिन इस देश के छात्रों को बधाई देनी पड़ेगी कि जो काम हमारे राजनीतिज्ञों को, हमारे नेताओं को करना चाहिए था वो कर रहे हैं आज, और उसके लिए सड़क पे उतर आए हैं। देख पाते हैं कि सरकार इनके सामने झुकती है या इनको क्रश करती है। लेकिन आज बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।